Good evening everyone, welcome to cord cutting live session day 3। तो आज हमने जो डे 2 में करा उसमें किसी को कोई डाउट नहीं है। हम आगे बढ़ते हैं। I am sharing screen. Okay, so हमने रिचुअल्स करने हैं कॉर्ड कटिंग के। जो हमारे थे वो थे बे लीफ के साथ हमने कर लिया था कल। बे लीफ के साथ प्लेन पेपर, वो उसका ऑल्टरनेटिव है कि अगर आपके पास बे लीफ नहीं है तो आप प्लेन पेपर को यूज कर सकते हैं। ब्लैक कैंडल, अगर ब्लैक कैंडल नहीं है तो हम व्हाइट भी यूज कर सकते हैं, तो उसके साथ कर सकते हैं। ब्लैक पेन हमें वो लिखने के लिए ही चाहिए था, राइट। तो यहाँ तक हमारे रिचुअल्स हो गए। तो नेक्स्ट is golden scissor. मैंने आपके साथ पीपीटी भी शेयर कर दी है ग्रुप में, तो आप उसको रेफर कर सकते हो। कभी भूल जाओ, कभी आपको और देख के करना है तो you can do it. तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है विद गोल्डन सीजर। तो गोल्डन सीजर अभी क्या है, देखो we believe as we are working with the under occult science है ना, ऑकल्ट साइंस में काम कर रहे हैं, तो ये माना जाता है, ये ऐसा देखा भी गया है, लोग मानते थे, लेकिन जो लोग वहां तक पहुंचे हैं, जैसे मैं उसको देख भी पाती हूँ, तो हम गोल्डन सीजर के साथ भी काम करते हैं कि यूनिवर्स में सारी चीजें मौजूद हैं। और गोल्डन कलर क्यों चूज किया गया? गोल्डन कलर इसीलिए चूज किया गया because it's a spiritual, ठीक है। और हम कौन सी कॉर्ड्स कट कर रहे हैं? नेगेटिव कॉर्ड्स कट कर रहे हैं, अनवांटेड कॉर्ड्स कट कर रहे हैं, तो जिसके लिए हमें स्पिरिचुअलिटी की ज्यादा पॉजिटिव, ज्यादा पावरफुल चीजों की जरूरत है, इसीलिए हम गोल्डन सीजर का यूज कर रहे हैं। तो हमें गोल्डन सीजर का यूज करना है। अब टेक्निक रिचुअल सीखेंगे कि कैसे यूज करना है। हमें क्या करना है, सबसे पहले आपको एक शांत, जैसे मेडिटेशन की स्पेस होती है जिसको सेक्रेड स्पेस भी बोलते हैं, एक शांत प्लेस पर बैठ जाना है, आराम से बैठना है जहां पे हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो इस टेक्निक का नाम है cord cutting with golden scissor. तो आपको शांत प्लेस पे बैठना है, बैठ जाओगे, आप फोकस करोगे, सबसे पहले सोचोगे, पूरा अपना प्लान लेके जाओगे कि आप किस पर्सन के साथ, किस चीज के साथ, या किस सिचुएशन के साथ, या फिर किस प्लेस के साथ अपनी कॉर्ड्स जो है वो कट करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई इवेंट हो सकता है, हम ना पहले की हमने दो सेशंस में सिर्फ लोगों के साथ कॉर्ड कटिंग जैसे सीख रहे हैं कि cut my cord with A B C person, है ना, पर्सन, तो सिचुएशन भी हो सकती है, कोई इवेंट हो सकता है, कोई प्लेस हो सकता है। तो जस्ट इमेजिन that place कि उस प्लेस पे वो कुछ गलत हुआ था, राइट, वो प्लेस ही शायद गलत थी, या वो इवेंट गलत था आपके लिए, वो सिनारियो, वो जो सिचुएशन है वो नेगेटिव थी, तो वो सिचुएशन की कॉर्ड कटिंग के लिए आप वो सिचुएशन को, वो सिनारियो को फिर से देखेंगे, समझेंगे थोड़ा सा, कुछ बहुत नहीं है। कई बार होता है देखो हम इतना नेगेटिव चीजों को विजुअलाइज करना इज वेरी इजी, क्योंकि वो हमारे जहन में, हमारे माइंड में छपी होती है, हम उसके साथ गो थ्रू हुए होते हैं, तो हमें वो, अ, उसको विजुअलाइज नहीं करना होता, बस हम उसके बारे में सोचते हैं तो वो इवेंट एज इट इज है, हमारे सामने आ जाता है। एग्री है ना, आ जाता है ना वो, तो इट्स नॉट डिफिकल्ट, वो आपको फील होता है, वो हमें पता होता है कि वो चीज ऐसे हुई थी तो कैसे वो सब कुछ रिकॉल हो जाता है। तो आपने उस इवेंट के बाद उस प्लेस के बारे में सोचना है। जैसे ही आप सोचेंगे वो इवेंट आएगा, you are sitting here to disconnect the cord, right? तो हम क्या बोलेंगे, अपने ही भगवान से कनेक्ट करेंगे, अपने गॉड गॉडेस एंजल्स के साथ कनेक्ट करेंगे, उनको बोलेंगे my god goddess archangels please help me to give a golden scissor. Universe के साथ कनेक्ट किया है ना, तो हमारे गॉड गॉडेस है वहाँ पे, एंजल्स हैं, तो आप ऐसे ही बोलोगे मैं I am connecting with my god goddess, please help me to provide a golden scissor. तो आप विजुअलाइज करेंगे कि आपके हाथ में एक, आप चाहो तो एक्शन भी कर सकते हो, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हमें अ, सिर्फ, अ, देखता, देखना ही ऐसा होते हुए। कई बार इवेंट वो सिनारियो इतना नेगेटिव होता है, बैड होता है कि हम विजुअलाइज नहीं कर सकते, तो ओपन आईज के साथ भी कर सकते हैं। इफ यू वांट तो मैं अभी भी आपको करवा सकती हूँ। करना है आपको, क्योंकि प्रेयर बोलनी है और कॉर्ड कटिंग करनी है, ठीक है। ओके, तो फिर हम क्या करते हैं, आप अपनी बैठ जाओ आराम से, आईज क्लोज करो या ओपन आईज के साथ भी करना चाहते हो तो कर सकते हो। इवेंट अपना एक मैं आपको देती हूँ फ्यू सेकेंड्स, आप अपना इवेंट डिसाइड कर लो। If comfortable switch on your camera. Okay, I hope कि आपने अपना इवेंट या पर्सन या प्लेस डिसाइड कर रही है कि किसके साथ आपको अपनी कॉर्ड कटिंग्स करनी है। कोई रिलेशनशिप भी हो सकता है, मनी से रिलेटेड मैटर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। हमने जो सिक्स टाइप्स पढ़ी हैं उसमें से कोई भी हो सकता है, राइट। तो आपने डिसाइड कर लिया। अब हमने बोला dear god goddess angels universe please provide me your golden scissor, कृपया मुझे अपनी गोल्डन सीजर दे। मांगी। अब आप उस सिचुएशन के साथ जुड़े हुए हैं क्योंकि आप उसको देख रहे हो, है ना। तो आप देख रहे हो कि आपकी नेवल से, नाभि से एक ब्लैक थ्रेड, पतला मोटा कैसा भी हो सकता है, ये थ्रेड के अलावा भी कुछ और हो सकता है। तो आप वो गोल्डन सीजर लेंगे और जहाँ से भी आपको कंफर्टेबल लगे, आपका हैंड कंफर्टेबली आपको लगे रीच कर रहा है, ऐसा होता हुआ आप विजुलाइज भी कर सकते हो, ओपन आईज के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। नेवल के पास जाकर आप उस कॉर्ड को कट कर दीजिए। मोटी है, पतली है, थिक है, आ, वो थ्रेड के अलावा कुछ भी है, गोल्डन सीजर में पूरी पावर है। Have faith, it's a golden scissor, हमारे ही भगवान ने हमें दी है। It has full power to cut. उसको कट कीजिए। It may take time अगर थिक कॉर्ड है तो, बट it will cut. जब तक नहीं कट होती अपनी सीजर को चलाते रहे। May be your hands bleed, आपके हाथों से, क्योंकि आप प्रेशर के साथ काट रहे हो, कॉर्ड्स डिफिकल्ट है, हैवी है, तो आप प्रेशर लगा रहे हो तो आपके हाथों से मे बी ब्लड भी आ सकता है, है ना। आपको ये विजुअलाइजेशन हो सकती है, ऐसी फीलिंग हो सकती है, हाथ पेन हो रहा है। एनीथिंग कैन हैपन, कुछ भी हो सकता है, because हम अल्टीमेटली सुपरनेचुरल पावर्स के साथ काम कर रहे हैं, कॉर्ड को कट कर रहे हैं। जैसे ही कॉर्ड कट हुई, thank you golden scissor, golden scissor को thank you बोलेंगे। डिवाइन एनर्जीज को, यूनिवर्स को वो गोल्डन सीजर वापस करेंगे, ग्रेटिट्यूड देंगे। जैसे ही हमने उनको thank you बोला, गोल्डन सीजर अपने आप यूनिवर्स में लुप्त हो गया, वापस चला गया। अब आप देखेंगे कि आपने थ्रेड को ना बाहर से काटा, गोल्डन सीजर को, राइट, हमने उसको बाहर से काटा। आप देखोगे उसकी थोड़ी सी टेल या कुछ ऐसे आपकी नेवल के बाहर लटक रही है, maybe this is also possible. Sometimes हम कुछ कट करते हैं तो वो प्रॉपर ही अंदर से कुछ बाहर आ जाता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि उतना सा वो अटका रहता है पीस, वो इतना सा थ्रेड लटका रहता है, तो प्रॉपर हम उसको क्या करेंगे, फिर आप उसको अपने हाथ से ही पुल करके बाहर निकाल सकते हो और थ्रो कर दो अर्थ में, ठीक है, अर्थ में थ्रो कर दो और रिक्वेस्ट करो, mother earth please take this negative cord and purify it. ऐसा आप तीन बार बोलेंगे, होता हुआ महसूस करेंगे। Thank you mother earth, thanks to all divine energies. अब आप अपने दोनों हाथ, एक लेफ्ट राइट दोनों हाथ इस तरह से बाँध कर आप, अ, मेरी तरफ देखो कैमरे में, तो उसको अपने नेवल के ऊपर रखेंगे फॉर हीलिंग, क्योंकि कुछ भी बाहर निकाला है, the place is empty, है ना, एम्प्टी प्लेस है, वहाँ पे कुछ भी जा सकता है, it's open.
तो आप अपने हाथों को उसके ऊपर रखेंगे और बोलेंगे, dear God goddess, please fill this empty space with positive energy. इस खाली जगह को पॉजिटिव एनर्जी से भर दें। जब तक आपको फील आए तब तक आप इसको भरें। One minute, two minute, three minute, इस तरह से करके आप कर सकते हो। Then thank you, open your eyes and it's done. किया आप सबने? I hope it's done. Jyoti ji कर लिया आपने? नीति जी आगे बढ़े,
यस मैम, कर लिया।
हाँ जी वीर जी।
ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा आता है नेवल से कॉर्ड कटिंग। ये भी हमने नेवल से ही किया, बट बहुत ही इजी वे में, बहुत ही आ, मतलब सबसे जो इजी वे हमारा हो सकता है उस वे में हमने नेवल की कटिंग करनी है कि आप कहीं बाहर खड़े हो, मे भी कई बार ना आ, कोई सब्जी फ्रूट लेते हुए हमारे उनके साथ बहस हो जाती है, एनर्जी से ऐसी इंटेंगल हो जाती है। तो बहुत ही सिंपल वे में हम उस टाइम पे कॉर्ड कटिंग कैसे कर सकते हैं। सिंपल सो सिंपली आप क्या बोलोगे, कुछ भी नहीं बोलोगे, जस्ट एक ऐसे क्रॉस बना के नेवल से धीरे से हम कर देंगे। Let me stand and show you. हम इस तरह से खड़े होंगे नेवल पे और बोलेंगे disconnect disconnect disconnect. Simple way में हम इस तरह से तीन बार करके अपनी नेवल से उस पर्सन के साथ, because हम उसके सामने हैं, राइट, बहस चल रही है, कुछ आर्ग्यूमेंट हो रहा है, कई बार व्हीकल आपस में टकरा जाते हैं या अबाउट टू हैपन समथिंग है ना, कुछ ऐसा गलत होने वाला लगता है और नहीं कर पाते हैं, तो वो सामने वाला पर्सन चिल्ला रहा है, बोल रहा है कुछ भी, तो इमीडिएटली अगर आप ऐसा कुछ रिचुअल नहीं कर सकते तो आप एक कॉर्नर साइड पे जाके या सामने खड़े होके भी सिंपली इस तरह से उसको तीन बार कट कर देंगे और मन में या लाउड भी बोल सकते हो that cut my cords with this person, सामने वाला पर्सन। कई बार हमें उसका नाम नहीं पता है ना, बहुत सारी चीजें आती हैं, फालतू में इंटेंगल हो रहे हैं, तो हम नेवल से इस तरह से भी कॉर्ड कट कर सकते हैं जो कि इमीडिएट डिस्कनेक्ट होंगी क्योंकि आप उसके सामने हो, वो आपके सामने है। क्लियर?
Yes ma'am.
Next हमारा आ जाएगा नेवल के बाद एंजल्स के साथ। तो एंजल्स आर वेरी ब्यूटीफुल, उनके साथ कॉर्ड को कट करना is always wonderful experience. So I am sharing screen again.
ओके, तो एंजल के साथ जो रिचुअल है, हमने बार बार पहले भी जो कल भी रिचुअल किया उसमें भी हमने आर्कएंजल माइकल को कॉल किया। तो archangel Michael is a very beautiful powerful angel. उनका जो रोल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और पावरफुल है अर्थ पे, अर्थ रैम पे वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं प्रोटेक्ट करने का, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमें स्ट्रॉन्ग uh, करने का, इंकरेज करने का। तो इनके साथ जब हम कॉर्ड कटिंग करते हैं तो उसमें कोई डाउट नहीं रह जाता, इसीलिए आप अपनी हर प्रेयर में अगर ऐड करना चाहो तो आर्कएंजल माइकल का नाम ऐड कर सकते हो। ये आप दोनों वे में कर सकते हो, मेडिटेशन फॉर्म में भी कर सकते हो और ओपन आईज में भी कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा प्रिपेयर your space, अपने स्पेस को प्रिपेयर किया, आप आराम से बैठे हैं जहाँ पे आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करे, रिलैक्स करो। और आप आइडेंटिफाई करना मतलब आपको सोचना है कि आप पहले से सोच के जाना कि आपको कौन सी कॉर्ड को कट डिस्कनेक्ट करने जा रहे हैं, कौन सी कॉर्ड में आपकी स्पेसिफिक बी स्पेसिफिक क्या कोई फिजिकल है, इमोशनल है, मेंटल है, स्पिरिचुअल है, फाइनेंशियल है या फिर साइकोलॉजिकल कॉर्ड है, कौन सी कॉर्ड है जिसको आप कट करने चाह रहे हो। बी स्पेसिफिक विद द, ये तीन, ये छह पार्ट्स जो बताएँ इसमें स्पेसिफिक होना चाहिए, स्पेसिफिक विद द पर्सन। उसके बाद पर्सन के बाद अगर कोई सिनारियो को लेकर आपका आपस में चल रहा है, कोई रिलेशनशिप इश्यू चल रहा है या फिर आपकी बात ही नहीं हो रही या बात हो रही है तो रिलेशन अब पहले जैसा नहीं है, तो आप उस चीज को विजुलाइज करके या प्रॉपर लिख के भी you can do. मतलब बी स्पेसिफिक। मेडिटेशन में जा रहे हो तो बी वेरी स्पेसिफिक, because आपके पास बहुत टाइम है, आप आराम से पाँच मिनट की भी मेडिटेशन कर सकते हो, आप उसको बीस मिनट की भी कर सकते हो, तो it's up to you. You have to identify each and everything ताकि आप लेयर बाय लेयर काम कर सको, लेयर बाय लेयर आप उसको कट कर सको, ठीक है। उसके बाद ask the help from guides और angels, it's, it's easy. What is our prayer now? Dear God, goddess, Archangel Michael, please help me to cut all my negative cords, specific the name and situation connected. अब वो कॉर्ड्स कैसे कनेक्टेड है, स्पिरिचुअली कनेक्टेड है, फाइनेंशियली कनेक्टेड है, किस तरह से कनेक्टेड है, आप उसको मेंशन करके आर्कएंजल माइकल को ही देखेंगे कि वो आपकी कॉर्ड्स को जो है वो कट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से जब हम मेडिटेशन करेंगे, ये मेडिटेशन मैंने आपको पहले दिन ही कराई थी, डे वन में हमने यही वाली मेडिटेशन करी थी, तो ये वही है कि आपको उसमें सोच के समझ के जाना है। अगर नहीं भी स्पेसिफिक करना चाहते या आपको स्पेसिफिक समझ में नहीं आ रहा, बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं, तो फर्स्ट टू टू थ्री डेज, दो या तीन दिन आप लगातार all cut my all negative and unwanted cords ऐसे करके भी आप अपनी कोड्स को कट कर सकते, सकते हो। और उसके बाद जब आपको समझ में आए सिचुएशन या सिनारियो, तो उसके साथ आप अपनी कोड्स को कट कर सकते हो। क्लियर? कोई डाउट?
Clear ma'am.
ठीक है, तो अभी मैंने जितना रेडी किया था, thank you Konika, thank you Jyoti ji, जितना मैंने रेडी किया था कि मैं इतना, अ, ये है कॉर्ड कटिंग, वो मैंने करा दिया। अभी नेक्स्ट मुझे कल आया था एक ब्लैक थ्रेड के साथ भी कॉर्ड कट को, कॉर्ड को कट करना, तो ब्लैक थ्रेड मैंने एक लिया है, I will show you, एक ये मैंने ब्लैक थ्रेड लिया है इतना, ठीक है। कोई मेजरमेंट नहीं है कि कितने इंचेस है, कितने मीटर्स लेना है, जस्ट जितना आपको फील आए आपने उतना लिया, मैंने इतना लिया। आपको इसके लिए स्पेसिफिकली दो ब्लैक कैंडल्स ही चाहिए, ठीक है। इसके लिए आपको दो ब्लैक कैंडल्स ही चाहिए, which will represent one candle will re-, मेरे पास ब्लैक कैंडल अवेलेबल नहीं है तो मेरे पास ये, अ, इस टाइम पे है, तो ज्योति जी के पास कैंडल्स अवेलेबल होती हैं, आप उनसे कनेक्ट कर सकते हो अगर आपको कैंडल्स चाहिए तो। ये दो कैंडल्स हैं, तो one candle representing you because आप अपनी कॉर्ड कट कर रहे हो इस पर्सन के साथ, तो हमें दो कैंडल्स चाहिए, दोनों की दोनों ब्लैक होनी चाहिए। इसके ऊपर फिर हम अपना नेम कार्व करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ कार्व करेंगे और अपनी नेगेटिव इमोशन, जिस भी आप चीज को कट करना चाहते हैं वन वर्ड में आप उसको मेंशन कर सकते हो, that cut my emotional negative cords या फिर कट माई कॉर्ड्स, या फिर एक और वर्ड आता है which is very beautiful, banish, banish negativity. तो बानिश नेगेटिविटी भी आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। तो एक पर कैंडल पे अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और वो सिनारियो या इमोशनली जो भी आपको चाहिए वो लिखेंगे, और दूसरी पे सामने वाले पर्सन का नाम और उसके साथ जो भी हमारी चीजें इंटेंगल है, इमोशनली इंटेंगल्ड है, तो cut banish emotional negative emotions ऐसे लिख सकते हो, very beautifully, banish negative emotions, ठीक है। तो हम लिखेंगे, फिर उसके बाद कैमरा नीचे करती हूँ मैं, ठीक है। ये दो कैंडल्स हैं, आप एक स्टील की प्लेट लेंगे, उसके ऊपर फॉइल पेपर लगाएँगे, ठीक है। इसके ऊपर I hope it's clear, right, it's clear. इसके ऊपर हम दो, एक आप स्टील में अभी मतलब एक्चुअल में नहीं कर रही हूँ तो मैंने वो स्टील का प्लेट नहीं रखा, आप एक स्टील का प्लेट रखेंगे ताकि नीचे वो नहीं लगे, कुछ हार्मफुल चीजें ना हो, जस्ट फॉर सेफ्टी पर्पस। आप उसके ऊपर फॉइल पेपर लगा सकते हो ताकि, अ, जो भी इसका रिड्यूस है वो प्लेट पे नहीं चिपके और it's difficult to wash, right. सिर्फ उतने पर्पस के लिए, कोई और पर्पस नहीं है स्टील की प्लेट का और फॉइल पेपर का। हम वो करेंगे। फिर हम एक ब्लैक थ्रेड का एक कॉर्नर जो है वो अपने साथ, पहले अपने साथ, क्योंकि हम अपनी कॉर्ड कट कर रहे हैं ना, एक अपने साथ टाई करेंगे और उतने डिस्टेंस पे रखेंगे और दूसरी साइड से उस पर्सन के साथ, बी पर्सन के साथ ये ब्लैक थ्रेड होना चाहिए, because हम क्या काट रहे हैं, नेगेटिविटी। हर थ्रेड का मीनिंग यहाँ पे बदल जाएगा, ठीक है। तो इसको हम सिंपली टाई कर देंगे लिखने के बाद, ठीक है। जब हमने इनको रेडी कर लिया, रख दिया, it has to be like this. एक ही प्लेट में हम इसको रोल करके आमने सामने रख देंगे। फिर हम किस क्या करेंगे, फिर से अपने हाथों को ऐसे प्रेयर पोजीशन में लेके आएँगे और बोलेंगे dear God goddess please clear all the negative energy from this material. जो भी मटेरियल हमारी प्लेट पे है, मतलब दो कैंडल्स है, थ्रेड है, clear all the negativity from this candles. फिर एक बार हैंड्स ऑफ कर लेंगे, मतलब पोजीशन को चेंज करेंगे, फिर से सेम पोजीशन में हैंड्स को रखेंगे और बोलेंगे dear God goddess archangel Michael please help me to cut my negative emotions with B person. तो ये बी पर्सन के साथ जो भी हमारे इमोशन है, जो आपने कैंडल पे लिखा है, अगर banish negative emotion with B person है तो हम वही चीज को तीन बार बोलेंगे, तीन बार बोलेंगे। उसके बाद हम कैंडल को लाइट करेंगे, फिर से हम वही कैंडल लाइट करेंगे जो मेरी अपनी है, मतलब आप अपनी कैंडल को पहले लाइट करेंगे, फिर बी पर्सन की कैंडल को लाइट करेंगे। जब आप इसको लाइट करेंगे फिर आप अपने हैंड्स को रब करेंगे, रब रब रब, ठीक है। और फिर हम जस्ट पिक कर लें, रब करके इसकी फ्लेम को बढ़ाएँगे, मतलब इसको एनर्जी देंगे। इस तरह से हम इसको एनर्जी देंगे तो आप देखेंगे कि उसकी फ्लेम में डिफरेंस आएगा। तो आप तीन बार इस तरह से इसको एनर्जी देंगे और फिर स्टॉप हो सकते हैं और आप देखोगे, विजुलाइज करोगे कि आपके वो, अ, आपको सीनरीज भी दिख सकती हैं, you know, जब आप उस फ्लेम में देखोगे ना, जो ऊपर इसकी लॉ होती है उसको देखोगे तो उसमें आपको सीनरीज भी दिख सकती हैं कि कब आपकी, अ, जो इमोशंस हैं या चीजें एंटेंगल हुई तो वो चीजें बर्न होती हुई भी आपको दिखेंगी। तो इस तरह से भी हम इसको मेनली हम रिलेशनशिप, अ, एम्प्लॉय बॉस का या स्पाउस के साथ वो चीजों को बर्न करने के लिए, नेगेटिव इमोशंस को खत्म करने के लिए इस रिचुअल का सहारा लेते हैं। और इस रिचुअल को करने का बेस्ट डे होता है नो मून, जिसको अमावस्या बोलते हैं। क्लियर?
Yes ma'am.
हम्म, तो ये हमारा अमावस्या का रिचुअल है बेसिकली।
क्योंकि अमावस्या वाले दिन आपने बर्न कर दिया, सब कुछ नेगेटिव होता है और next day new moon start हो जाता है। न्यू मून मतलब डे वन, फिर से वो बढ़ने लगता है, तो फिर रिलेशनशिप इंप्रूव होने लग जाता है। तो this is all, I am done with this cord cutting. जितने भी रिचुअल्स मुझे आते थे मैंने सारे ही आज करा दिए, कंप्लीट कर दिए। तो अगर आपका कोई डाउट है या आउट ऑफ सिलेबस भी अगर क्वेश्चन है तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप पूछ सकते हो। और मैंने जो आपके साथ प्रॉमिस किया था तीन दिन आपकी कॉर्ड कट करने वाला, तो वो मैंने आज अर्ली मॉर्निंग में ही कर दिया था।
Thank you the.
वेलकम। ठीक है, फिर अगर आपका कोई क्वेश्चन नहीं है बट इन फ्यूचर अगर होता है तो you are always connect, you can connect any time, just drop me a message. ऐसा कुछ नहीं है, बट अगर अभी कुछ डाउट नहीं है तो we can close.
Yes, thank you ma'am.
Thank you, welcome,
Thank you, thank you so much.
Thank you,
Thank you Vinisi.
Thank you, bye.
Bye.